आपका स्वागत है आज का हमारा आर्टिकल दे हिंदू में चपी खबर इंडिया इन्वाइटेट तो बिकम फुल टाइम आई-ई-ए मिम्बर और दे इंडियन एक्स्प्रेस में प्रकाशित खबर इसमें टीम द्रिष्टी के इन्पुट्स भी शामिल है यह आडियो आर्टिकल जी एस पेपर 3 के आर्थिक विकास खंड से जुड़ा हुआ है तो आएए लेख की शुरुआत करते हैं आई-ई-ए में भारत की पूर्णकालिक सदस्यता के नहितार्थ हाली में ओयल मिनिस्टर हरदीप सिंपूरी ने अपने एक वक्तवे में बताया कि आई-ई-ए यानि अंतरास्ट्रिय उर्जा एजेंसी ने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्यत से बनने के लिए आमंत्रित किया है भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एलेक्रिसीटी कंजूमर देश है दरसल पेडिस स्थित इस स्वायत अंतर सरकारी संगठन ने भारत की बरती उर्जा जरूरतों को देखते हुए ये निर्ने लिया है इस एजेंसी का मुख्य फोकस उन नीतियों पर है जिसमें आर्थिक विकास उर्जा सुरक्षा और परियावरन सनक्षन आदी शामिल है बदलते विश्व के साथ अब उर्जा जरूरतों में भी बदलाव आ रहा है कोईला, तेल, नविकर्णिय उर्जा, हाइड्रोजन एनर्जी के बाद अब परमानु उर्जा विश्व स्तर पर कार्बन मुक्त बिजली के सबसे बरे योगदान करताओं में से एक रही है और इसमें बिजली क्षितर के डीकार्बोनाईजेशन में योगदान करने की महतपूर्ण क्षमता माने जा रही है इस डाइनेमिक परिवेश के साथ भारत को भी अपनी नीतियों में बदलाव करने की जरूरत है करोना जैसी महामारी ने इस ओर इशारा किया है कि किसी देश के लिए उसकी उर्जा या पेट्रोलियम रिजर्व का होना कितना जरूरी है आज हम इस आर्टिकल के जरिए चर्चा करेंगे कि आखिर अंतरास्टिय उर्जा एजनसी क्या है या क्या क्या काम करती है इसके निर्मान की जरूरत क्यों पड़ी और साथ ही ये भी जानेंगे कि भारत द्वारा इसकी पूर्निकालिक सदस्ता हासिल करने के क्या माइने हो सकते हैं आईए बात करते हैं अंतरास्ट्रिय उर्जा एजेंसी के बारे में 1973-74 के तेल संकट के बाद पूरी दुनिया में कच्चे तेल के वितरन को लेकर कई समस्याइं पैदा हुई इसके चलते एक ऐसी संस्था की जरूरत महसूस की गई जो तेल आपूर्ती धारनियता को बनाने में सहयोग दे सके और ऐसे मुद्दों के बेहतर संचालन के लिए सुझाव दे सके साथ ही इस स्चेतर से संबंधित नीतियों के निर्धारन में भी मदद की जा सके इसी कलपना के साथ अंतरास्ट्रिय उर्जा एजेंसी को फ्रांस के पेरिस में 1974 में स्थापित किया गया यह एक स्वायत अंतर सरकारी संगठन है इसके कार्य एवं नीतियों की बात करें तो IEA की नीतियां Economic Development यानि आर्थिक विकास, Energy Security यानि उर्जा सुरक्षा और Environmental Protection यानि पर्यावरन सुरक्षा जैसे मुद्दों पर किंद्रित हती है मसलन इन्हें IEA के 3E की रुपें भी जाना जाता है समय के साथ इसके अधिकारों का विस्तार प्रमुख वैश्विक उर्जा प्रवडीतियों पर नजर रखने और उनका विशलेशन करने, Sound Energy Policy को बरहावा देने बहुरास्टिय उर्जा प्रवडोगी की सहयोग को प्रसाहित करने के लिए हुआ है यह एजनसी अपने सदस्य देशों और उससे आगे उनके भविश्य के लिए विश्वस्निय, सस्ती और स्वक्ष उर्जा सुनिश्चित करने के मिशन के साथ काम कर रही है भौतिकी के प्रसिध वैग्यानिक आइंस्टिन के मुताबिक दुनिया का सबसे प्रमुख जो सोर्स माना जाता है वह उर्जा है सही मायने में उन्होंने ही उर्जा की अहमियत को समझा और पूरी दिनिया को इसके बारे में बताया आज वही उर्जा पूरी दुनिया की प्रमुख जरूरत बनकर उखरी है इतना ही नहीं इस एजेंसी के प्रमुख केंद्रिय बिंदू की बात करें तो यह उर्जा सुरक्षा यानि सभी उर्जा क्षित्रों में विवित्ता दक्ष्ता और लचीलेपन को बढ़ावा देना आर्थिक विकास यानि आई ए सदस्य देशों को उर्जा की स्थिर अपूर्ती सुनिचित करना और आर्थिक विकास को बरहावा देना जैसे काड़ प्रमुक्ता से देखती है साथ ही उर्जा की कमी को खत्म करने के लिए मुक्त बाजारों को बरहावा देना इसके लिए नीतियां बनाना आदी भी इसके महत्तोपूर्ण बिंदों में शामिल है 21 सदी में प्रवेश के साथ ही I.E.A. ने अपने कारे ख्षितर में भी विस्तार किया है जैसे अब यह कोईला कच्चे तेल से आगे जाकर पवन, हाइड्रोजन, सोलर एनरजी यानी सौर उर्जा जैसे कई ख्षितरों तक भी पहुँच बना चुकी है और यह इन सभी ख्षितरों में नीती निर्मान और तकनीकों के लिए कारे कर रही है हाल के सालों में पर्यावरन जागरुकता इसका प्रमुक ख्षितर बन गया है जलवायू परिवर्तन से निपटने की विकल्पों के बारे में अंतरास्टिय ज्यान को बरहावा देना साजा उर्जा और पर्यावरन संबंधी चिंताओं के समाधान खोजने के लिए गैर सदस्य देशों विशेश तोर पर प्रमुक उत्पादकों और उपभुकताओं के साथ मिलकर काम करना इसका नया काड़ेश्यतर बनकर उभरा है यह एजेंसी वैश्विक लेवर पर कुछ रिपोर्टों का भी प्रकाशन करती है जैसे वर्ल्ड एनर्जी आउटलूक रिपोर्ट, वर्ल्ड एनर्जी इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, इंडिया एनर्जी आउटलूक रिपोर्ट आधी वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2021 के लिए चार परिद्रिश्य से त्यार किये गए हैं जिन में शामिल हैं 2050 तक शुद्ध शुन्य उत्षरजन यानि Net Zero Emission Announced Pledges Scenario, Stated Policies Scenario और सतत विकास परिद्रिश्य आपको बता दें कि यह एजनसी 30 देशों से मिलकर बनी है यह सभी की उर्जा जरूतों को देखते हुए उनके लिए उर्जा तक पहुँच बनाने और दुनिया भर के करोडों लोगों के लिए बिजली की कमी के बीच के अंतर को कम करने के लिए काम कर रही है विक्सित देशों की तुल्ला में भारत जैसे विकास शील देशों में यह अंतर काफी अधिक है ऐसे में जानेंगे कि भारत द्वारा I.E.A. के पूर्ण कालिक सदस्थ से बनने के क्या माइने है और भारत किन अरहताओं के साथ इस अंतरास्टिय उर्जा एजनसी का सदस्थ से बन सकता है बात करते हैं I.E.A. की पूर्ण कालिक सदस्थ से के माइने के कॉन्टेक्स्ट में भारत एक उभरती उर्जा शक्ती है यहां उर्जा का उभभोक दिनों दिन बर ही रहा है यह उर्जा का एक प्रमुक आयातक देश भी है भारत मार्च 2017 में I.E.A. का एक सहयोगी सदस्थ से बना था लेकिन यह संगठन के साथ जोड़ने से बहुत पहले ही I.E.A. के साथ जोड़ा हुआ था गौर तलब है कि इस साल जनवरी में I.E.A. के सदस्य और भारत उर्जा सुरक्षा और स्वक्ष उर्जा उसंक्रमन सहित कई महतपूर्ण शेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करते हुए एक रणनितिक साजहदारी में प्रवेश करने पर सहमत हुए है भारत I.E.A. रणनितिक साजहदारी के सौहाविक परिनाम के तौर पर I.E.A. ने भारत को पूर्ण सदस्य बनकर I.E.A. के साथ अपने सहयोग को गहरा करने के लिए आमंतृत किया है इस एजेंसी के आठ सहयोगी सदस्यों में भारत, ब्राजील, चीन, सिंगापूर, दक्षिन अफ्रीका, इंडोनेशिया, मुरको और थाइलेंड शामिल है इसके अलावा चार देश चीरी, कॉलंबिया, इसराइल और लिथुआनिया पूर्ण सदस्यता में शामिल होने की मांग भी कर रहे हैं ऐसे में भारत के लिए आमंतरन एक बहतर कदम माना जा रहा है भारत को सदस्यता देने के कारणों की बात करें तो वैश्विक उर्जा प्रविर्टियों में भारत तेजी से प्रभावशाली होता दिख रहा है भारत की उर्जा नीतियों पर इसकी in-depth रिपोर्ट जिसे 2020 जनवरी में जारी किया गया था उसमें कहा गया है कि आने वाले दशकों में देश की उर्जा की मांग तेजी से बहने की संभावना है रिपोर्ट में यह भी रिखांकित किया गया था कि बिजली का उपयोग तेजी से बहने वाला है इंधन आयात पर देश की निर्भरता भारती अर्थविवस्था के लिए उर्जा सुरक्षा की प्राथमिक्ता में सुधार करती है भारत का इस एजन्सी में शामिल होना भारत की उर्जा जरूरतों को पूरा करने में साहयक बना सकता है चुकि IEA अब हाइड्रोजन, नापकिये, सौर और पवन उर्जा पर तेजी से काम करने पर ध्यान दे रही है ऐसे में भारत को केवल कच्चे तेल पर निर्भरता को कम करने में यह सदस्ता बेहत अहम साबित हो सकती है इस सदस्ता से IEA की सभी तकनीकों को साजा करने में आसानी होगी IEA के एक रणनीतिक भागिदार के तौर पर भारत के लिए लाभों और जिम्मेदारियों में लगातार विधी होगी मसलन मौझूदा क्षित्रों और क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्राम यानि CETP पर निर्मान जैसे उर्जा सुरक्षा, स्वक्ष और टिकाव उर्जा, उर्जा दक्षता, पेट्रोलियम भंडारन ख्षमता में विधी, भारत में गैस आधारित अर्थवेवस्था क सहयोग हो सकेगा, भारत के लिए उर्जा का भंडारन और इसका उप्योग मौझूदा वक्त की जरूरत है, ऐसे में हम जानेंगे कि IEA में शामिल होने के पात्रता मांदन्द क्या कुछ हैं, उर्जा सुरक्षा के मद्दे नजर आई ये जानते हैं, वे कौन से क्राइटे हैं, इसके लिए भारत बहुत बड़ी मात्रा में अन्य देशों पर भी डिपेंडेंट हैं, हाला कि भारत के अपने स्वैम के कुछ पेट्रोलियम डिजर तो हैं, और भारत अपनी भंडारन ख्षंता बरहाने पर निरंतर काम भी कर रहा है, अंतरास्टिय उर्जा एजिंस इनर्जी प्रोग्राम पर समझोते के नुसार कम से कम नब्बे दिनों के लिए शुद्ध तेल आयात के बराबर आपातकालीन तेल का स्टॉक रखना होगा, यानि आपात इस तिती में आपके पास कम से कम नब्बे दिन तक तेल उप्योग करने की च्छंता हो, आपके पास के सामरिक तेल भंडार अपनी आविशकता के 9.5 दिनों के ही बराबर हैं, अगर अन्य पातरता मांदंडू की बात करें, तो IEA के लिए उमिदवार देश में होना चाहिए, राश्टिय तेल की खबत को 10% तक कम करने के लिए डिमांड रिस्टेंड प्रोग्राम, उस हिस्से का योगदान करने की छमता सुनिशित करनी होगी, यदि भारत IEA का आमंत्रन प्रस्ताव स्विकार करता है, तो भारत को रननीतिक तेल भंडार यानि स्टेटेजिक ओयल स्टॉक को 90 दिनों की आविशकता तक बरहाने की जरूरत होगी, इसके लिए भारत को अपने पेट्रोलियम रिजर्व को बरहाने पर भी ध्यान देने की आवशकता होगी, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाले देश के लिए यह मौजूदा वक्त की जरूरत बन गया है, इन सभी मुद्दों के मद्दे नजर आईए समस्ते हैं, क्या हो आगे की राह, आर्थिक विकास का भी उर्जा उपयोग के साथ बड़ा बहुत तपूर्ण संबंध होता है, इसलिए भारत जैसी तेजी से बरती अथवयवस्था के लिए उर्जा जैसे महतुपूर्ण च्छत्र में आत्म निर्भरता बहुत जरूरी है, अंतरास्टिय कच्चे तेल के बाजार में होने वाली किसी भी अपत्याशित घटना से निपटने के लिए भारत की वर्तमांग चंता परियाप्त नहीं मानी जा रही है, एक दिन में लगभग पांच मिलियन बैरल तेल की खपत के साथ देश का आधे से भी अधिक हिस्ता तेल पर निर्भर है, भारत के प अधिक समय तक पूरा करने में सक्षम नहीं दिखते, वर्तमान में भारत के पास पहले से तीन स्ट्रेजिक पेट्रोलियम रिजर्व कारेरत हैं और हाली में दो अने रिजर्व भी बनाय जाने की बात की गई है, इस कारेक्रम के पहले चरन के तहत भारत सरकार ने तीन स्थ करनाटक में मंगलोर और करनाटक में ही पाडूर और साथ ही नई सुविधाओं में भूमिकत भंडारंग की कुल 6.5 मिलियन मिट्रिक टन भंडारंग चंता के साथ वानिजिक सह सामरिक सुविधाएं भी होंगी वरतमान मांग विदेशों में मौजूद उर्जा सरोतों से संबंधित संपत्ती की तलाश करने की है भारत को मेजबान देशों में भारती संपत्ती के रूप में तेल की खरीद और उसे स्टोर करना चाहिए तथा आविशक्ता पढ़ने पर प्रयोग किया जा सके ताकि किसी एक छित्र के एक अधिकार से बचा जा सके इससे किसी एक छित्र से निरभरता कम हो सकेगी जैसे वरतमान में भारत अधिकांश तेल खाड़ी देश से आयात करता है यह तेल उर्जा का केंद्रिय स्रोत है लेकिन यह सीमित है इसलिए वैकल्पिक स्रोतों की और की ध्यान देने की आवशक्ता है हाल के वर्सों में आई एए वह वैश्विक एजनसी के तौर पर उभरा है जो उर्जा के परियावर्निये प्रभावों को लेकर जागरुक दिख रही है आई एक अनुमानों के मताबिक उर्जा दक्षता स्वक्ष इंधन और नवाचार व अधारित प्रश्ण प्रश्ण है भारत के अंतरास्टिय उर्जा एजनसी के पूर्नकालिक सदस्द से बनने के निहितार्थ स्पष्ट कीजिए बताएं कि अंतरास्टिय उर्जा एजनसी के पूर्नकालिक सदस्द से बनने के पात्रता मांदंड क्या क्या है